और दर कॉंग्रेस नेता और राय बरेली से संसद राहूल गांधी ने अठारवी लोग सभा में संसद पद की शपत लिए इस दौरान विशंसद भवन में समविधान की कौपी लेकर पहुंशे और शपत से पहले समविधान की कौपी दिखाई शपत ग्रहन करने की बाद राहूल गाधी ने जय हिंद और जय सम्विधान का नारा भी लगाया जय हिंद जय सम्विधान खबर बलासपूर से खिलाफ कारवाई अभी भी जा रही है खिलाफ पांचवे दिन भी लगातार निगम और प्रशासन कारवाई कर रहा है अतिकर्मनकार बनाए गए मकान और इमारतें तोड़ी जा रही है चांटी डीही के मेला पारा में निगम लगातार कारवाई कर रहा है और 742 अवैद निर्मारों को दोस्त किया जाना है जिन में से अभी तक 600 से जादा मकान गिरा जा चुके हैं लेकिन प्रशासन को निगम को विरोध का सामना भी करना पड़ रहा है उन लोगों के जरे जिनके जो अवैद मकान है निर्मार है खटाए जा रहे हैं उनका लगातार विरोध का सामना भी करना पड़ रहा है अतिकर्मन कारियों ने चक्का जाम भी किया और उन्हें दूसरे आवाज देने की मांग भी वुकर रहे हैं कहीं दूसरी जगह पर अलगी प्रिशासन बाचीत कर रहा है ताकि शांती से जो अवैदती कर्मन हैं उसे हटाये जा सके हैं अमेश मोरे हमारे साथ जुड़े हैं जानकारी के साथ तुमेश बाचीत का बाचीत हो रही है क्या दूसरा छैसो से जादा मकान अभी तक हटाये जा चुके हैं गतीरोध बना हुआ है या फिर हना चानत हैं देखें, निश्कीतरुप से गतिरोध अभी भी बना हुआ है, गतिरोध इसलिए है, क्योंकि 50 से ऐसे लोग हैं, जिनको अभी भी मकान अबंटिद ने किया गया है, जिससे लेकर लगातार उन लोगों को जिला प्रशासन अगनिगम से मांग कर रहे हैं, कि उनको दूसरी बार है, वो मंदिरों में सड़कों पे रहने के लिए मजबूर है, आला कि प्रशासन जरूर ये कह रहा है कि उन लोगों को चिन्हांकित किया जा रहा है, जिन लोगों को माकान नहीं मिला है, ताकि उनको बस आया जा सके, फिलहाल अभी आतिकमरण की जो कारवाई है, वो बगबाद, 742 मकानों को तोड़ा जाना है, जिसमें से 600 को तोड़ दिया गया है, इसके अलावा इससे पहले 1160 मकान हुआ करते थे, उसमें से 400 लोगों को पहले ही सिप्ट कर दिया जिया था, चूंकि 742 मकान बचे हुए थे, तो ये हटाने की जो कारवाई तोड़ की ये है, लेकिन कहीं न कहीं बरसात के दिनों में इस तरीके से अतिक्रामन की कारवाई को लेकर लगातर सवाल भी उठ रहे हैं, बिलकुल, बिलकुल, व्याभारिकता जरूर ध्यान रखनी चाहिए थी, जब ये एक्शन किया रहा था, तो 742 मकान जिने हटाया जारा, शुक और इनकी गरफतारी के बाद, पुलिस ने ने मीडिया के सामने भी पेश किया, चारों नकसलियों के खिलाफ गंभीर मामलों में अपराद कायम है, जो जानकारी मिल रही है, और बड़ी, अगर हम कहें तो सफलता, ये पुलिस के लिए है, चार नकसलियों के एक साथ गरफत गरफतारी की गई है, तो पुलिस ने चारों की गरफतारी के बाद, ये मीडिया के सामने भी पेश किया, खलगी लगाता, रेंटी नकसल आपरेशन सेक्ट तोर पर चला जा रही है, और बस्तर रेंच के आईजी सुंदर राजपी ने नकसलियों के नकली नोट चापिने के खुलासे के बाद सतर करेनी की अपील किये है, उन्होंने नकसल प्रभावत इलाकों के लोगों से कहा है कि वो पैसों के लिए इन देन में साथधानी बरते हैं, गोर तलबे की आहाल ही में सरचिंग के दौरान सुरक्षापलों को नकसलियों के ठिकाने से नकली नोट चाप रही है. के संदर पर आउशेक सावदेने बरतने के लिए, अरबी दौरा जारी की के गैरिलेंज को पालन करने के लिए हम पुराप पिल करते हैं. गोर तलबे की अक्टूबर 2020 में एपेक्स बैंक भरती के लिए परिक्षा हुई थी और दिसंबर 2024 में रिजल्ट जारी किया गया था. कि मंत्री जी से हम लोग इसलिए मिलने आया हैं सिर्फ रिक्षेस्ट करना चाहते हैं कि मंत्री जी एक बार गम से इकम भरती प्रक्रिया आगे बढ़ाने के लिए भाज अधिकारियों को बोल दे. बस हम लोग से यह रिक्षेस्ट है कि मैं हम साथ से आट महीं न हो गया सब बाहर बाहर जगे से आया हैं धर में भी बहुत ज्यादा अब मलब प्रेशर है हम लोग को सब एकोनोमिक प्रेशर भी है कि यह है वो है बाहर बाहर से आना पड़ता है तो हम लोग बहुत परिसान करेंगे कि मंत्री जी अगर नहीं होता तो पुरी ग्रूप इच्छा मित्यों की मांग करेंगी जो की सरकार के उपर है जॉइनिंग देना हम लोग तो यहीं चाह रहे हैं कि जॉइनिंग देदे अगर नहीं देते